नमस्कार दोस्तों, RPSC 2nd ग्रेड पेपर first के अंदर हम देख रहे थे कला संस्कृति की टॉपिक अनुसार प्रश्नोत्तरी। आज हमारी क्लास नंबर नौ रहेगी, जिसमें हमारा टॉपिक रहेगा राजस्थान के रीति रिवाज। दोस्तों लगभग क्वेश्चनों की संख्या रहेगी सत्तर क्वेश्चन और हर एक क्वेश्चन में आपको उतना पर्याप्त टाइम दिया जाएगा जितना आपको एग्जाम में मिलता है। तो आप सभी साथी बने रहे साथ तक और कमेंट करके अपना लाइव टेस्ट है वो जरूर अटेंड कर लें दोस्तों। इसी प्रकार सभी जो हमारे इतिहास की लगभग सभी क्लासें हैं उनकी हमने प्रश्नोत्तरी है वो डाल दी है दोस्तों चैनल पर, तो वो क्लासें आप अटेंड कर सकते हैं। और कला संस्कृति में ये नौ नंबर है, मात्र चार या पांच टॉपिक और बचे हैं कला संस्कृति के, उनकी क्लासेस जल्दी आपको मिल जाएगी दोस्तों। तो सबसे पहले आपका काम रहेगा वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप फर्स्ट पेपर के नोट्स है वो प्राप्त करना चाहते हैं तो Kuchaman Online Classes ऐप है वो डाउनलोड करके स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। और सभी पेपर पेस्ट के जो नोट्स हैं उनकी वीडियो क्लासेज आपको इसी चैनल के प्लेलिस्ट के अंदर अलग-अलग विषय की मिल जाएगी दोस्तों। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर, आ गया आपकी स्क्रीन पे। बता दीजिए, दारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित था दोस्तों? ग्रासिया, भील, सहरिया या मीणा? बताइए जल्दी से, दारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित था? अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से यह रहेगा दोस्तों। बात हो रही है दारी संस्कार की, देखते हैं किन किन साथियों का ये क्या होता है, सही होता है। एक बार जल्दी से सभी साथी है वो कमेंट कर दे दारी संस्कार को लेकर। पहला क्वेश्चन है, थोड़ी स्पीड हम आगे बढ़ा लेंगे। इसके अंदर देखते हैं किन किन साथियों का ये क्वेश्चन है जो सही होता है। और सही आपका जो रहेगा यहाँ पे वो रहेगा सहरिया, सहरिया जाति के अंदर। इसी प्रकार पर्याप्त समय हर क्वेश्चन में मिलेगा आपको। अगला क्वेश्चन, राज दरबार में पंक्तिबद्ध बैठने की परंपरा को कहा जाता है? रस्म, ओख, मिसल या संस्कार? क्या कहा जाता है? राज दरबार के अंदर जो पंक्तिबद्ध बैठने की व्यवस्था होती है उसको क्या कहा जाता है? जल्दी से आप सभी साथी कमेंट करके बता दीजिए इसका। अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए ये। क्या कहा जाता है? मिसल कहा जाता है। तो स ऑप्शन यहां पे रहेगा आपका सही। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, राजस्थान के रीति रिवाजों में मोसर किसे कहा जाता है? अच्छा क्वेश्चन आया आपके। राजस्थान के जो रीति रिवाज है उनके अंदर मोसर किसको कहा जाता है? सीधा सा क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए मोसर किसको कहा जाता है। सबको पता होना चाहिए। विवाह के अवसर पर प्रतिभोज, मृत्युभोज, दहेज या गृह प्रवेश। मृत्यु जो मोसर है मित्रों, ये कहा जाता है मृत्यु भोज को। किसको कहा जाता है? मृत्यु भोज को मोसर कहा जाता है दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए। अगले क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। इतना विश्वास दिलाता हूं सत्तर क्वेश्चन है, अगर सत्तर क्वेश्चन में से आपने यहां पर लगभग साठ क्वेश्चन सही कर दिए तो मानकर चलो आपकी तैयारी अच्छी है और इनसे लगभग क्वेश्चन भी आपको इनसे ही मिल जाएगा। आदिवासियों में प्रचलित लीला मौर्य संस्कार किस अवसर से जुड़ा हुआ है? लीला मौर्य संस्कार की यहां पर बात हो रही है कि जो लीला मौर्य संस्कार है वो विवाह से जुड़ा हुआ है, सगाई से जुड़ा हुआ है, जन्म से जुड़ा हुआ है या नामकरण से जुड़ा हुआ है? बताइए मित्रों, लीला मौर्य संस्कार की बात हो रही है कि लीला मौर्य जो संस्कार है वो किससे जुड़ा हुआ है? आदिवासियों में ये संस्कार होता है दोस्तों, और ये किससे जुड़ा हुआ है? अच्छा क्वेश्चन आया आपके लिए। ये जुड़ा हुआ है आपके विवाह से। किससे जुड़ा हुआ है? विवाह से जुड़ा हुआ संस्कार है आदिवासियों के अंदर। अच्छा क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांच देखिए। जड़ूला एक प्रमुख संस्कार है, इसे कहा जाता है। जड़ूला नामकरण, निष्क्रमण, जातक्रम या समावर्तन, बता दीजिए। जड़ूला एक प्रमुख संस्कार है, इसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जातकर्म कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जातकर्म दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन आपके लिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह देखिए। जन्म के बाद बालक को प्रथम बार घर से बाहर ले जाकर सूर्य के दर्शन करवाना कर, करवाना संस्कार है, समावर्तन है, यज्ञोपवीत है, निष्क्रमण है या नामकरण है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, बता दीजिए दोस्तों। समावर्तन, यज्ञोपवीत, निष्क्रमण या नामकरण। जन्म के बाद बालक को प्रथम बार जो सूर्य के दर्शन करवाए जाते हैं उसको कहा जाता है निष्क्रमण। क्या कहा जाता है मित्रों? निष्क्रमण कहा जाता है। अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात है। बिंदोली या सांबेला किस समारोह से संबंधित है? जन्म से, गृह प्रवेश से, विवाह से या मृत्यु बोध से? मृत्यु से। बताइए बिंदोली और सांबेला, बताइए मित्रों किससे संबंधित है ये बिंदोली और सांबेला? विवाह से संबंधित है दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। आठ नंबर है, नामकरण संस्कार का संबंध मृत्यु से है, जन्म से है, विवाह से है या इनमें से कोई नहीं?
अगर हम बात करें तो जो मानव जीवन है उसके शरीर को स्वस्थ और लंबी उम्र और मन को शुद्ध उत्तम बनाने के लिए हम बात करते हैं तो कुल सोलह संस्कार बनाए गए हैं। कितने संस्कार बनाए गए हैं? सोलह संस्कार बनाए गए हैं दोस्तों। और जो नामकरण होता है आपका, ये किससे संबंधित होता है? यह होता है आपके जन्म से संबंधित। ये सोलह संस्कार आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों। आगे हम एक एक संस्कार है उसके बारे में पढ़ते जाएंगे, टेंशन ना ले। अगला क्वेश्चन आ रहा है क्वेश्चन नंबर नौ, नवनिर्मित गृह के उद्घाटन की रस्म को कहा जाता है? नांगल, मधुपर्वक, हथलेवा या गणपति पूजन। आपने नया मकान बनाया है और उसमें आप रहने जाते हैं तो उद्घाटन करते हैं, तो इसको आप क्या कहेंगे? इसको कहा जाता है नांगल दोस्तों। क्या कहा जाता है? नांगल कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। क्वेश्चन नंबर दस है, पानीवाड़ा संस्कार किससे संबंधित है? पानीवाड़ा की बात हो रही है यहां पे। अब बता दीजिए पानीवाड़ा संस्कार है ये किससे संबंधित है? देखते हैं किन किन साथियों का ये सही होता है पानीवाड़ा वाला। और अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रह सकता है पानीवाड़ा। जल्दी से कमेंट करके बताइए पानीवाड़ा संस्कार किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? मृत्यु से दोस्तों। पानीवाड़ा संस्कार है जो मृत्यु से संबंधित संस्कार होता है, जिसको क्या कहा जाता है? पानीवाड़ा कहा जाता है। इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है ये, पूछा भी जा सकता है आपसे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर आ रहा है, विवाह के अवसर पर वधू के परिवार के सदस्यों द्वारा उपवास रखना कहलाता है। वधू पक्ष के, जो वधू पक्ष के परिवार के सदस्य होते हैं वो रखते हैं उपवास पूरे दिन तक, जब तक सात फेरे ना हो जाए, जब तक विदाई ना हो जाए वधू की, तब तक। उसके बाद वो भोजन ग्रहण करते हैं। इसको क्या कहा जाता है? मधुपर्व, कन्यादान, कन्यावल या रंगबरी, क्या कहा जाता है? बताइए दोस्तों जल्दी से। इसको क्या कहा जाता है? कन्यावल। क्या नाम है इसका? इसको, इस जो रस्म है इसको कन्यावल कहते हैं दोस्तों। माता पिता या बड़ी बहन या बड़ा भाई के द्वारा ये व्रत है वो रखा जाता है। अगला क्वेश्चन, मृतक की आत्मा को शांति देने के लिए किया गया संस्कार क्या कहलाता है? दोवणिया, डांगड़ी की रात, पानीवाड़ा या नारायण बलि? सबको पता क्या कहते हैं। मृतक व्यक्ति है उसकी जो आत्मा है उसको शांति देने के लिए जो संस्कार किया जाता है उसको कहा जाता है नारायण बलि। क्या कहते हैं? नारायण बलि कहते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेरह, विवाह के अवसर पर वर व वधु गांव में देवी देवताओं के धोख देते हैं और इसे क्या कहा जाता है? जब नया विवाह होता है तो वधु ससुराल आती है तो फिर वर और वधु दोनों जाते हैं देवी देवताओं के वहां पे धोख देते हैं। इसको पहरावणी कहते हैं, बडार कहते हैं, इकताई कहते हैं या जात देना कहते हैं। बता दीजिए क्या कहते हैं मित्रों इसको? इसको कहते हैं जात देना, जात देना दोस्तों। अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये रह, रह सकता है दोस्तों। यहां पे एक नाम आया पहरावणी, ये क्या होती है मित्रों? बारात के विदा होने पर वधु के पिता या संबंधियों द्वारा बारातियों को दिए जाने वाले नगद पैसे या उपहार पहरावणी या रंगवरी इसको कहते हैं दोस्तों। और अच्छा क्वेश्चन आपके लिए ये बन भी सकता है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह, किस संस्कार को यज्ञोपवीत संस्कार भी कहा जाता है? केशांत, समावर्तन, उपनयन या चूड़ाकर्म? किसको कहते हैं? यज्ञोपवीत संस्कार किसको कहा जाता है दोस्तों? बता दीजिए किसको कहते हैं? उपनयन संस्कार को। अच्छा क्वेश्चन है ये आपके लिए। उपनयन संस्कार को यज्ञोपवीत के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। उपनयन या यज्ञोपवीत की हम बात करें तो बच्चे को शिक्षा के लिए गुरु के शरण में भेजना यही होता है। अगला क्वेश्चन, हिंदुओं का प्रथम संस्कार माना जाता है पुष्वन, सीमंतोन्नयन, गर्भाधान या जातक्रम? कौन सा? गर्भाधान माना जाता है दोस्तों। अब देखिए, जन्म से पहले एक बालक के लिए तीन संस्कार किए जाते हैं, जिनमें पहला है गर्भाधान। गर्भाधान गर्भ के समय जो आवश्यक धार्मिक क्रियाएं होती है वो। दो नंबर पर आता है आपका पुष्वन। पुष्पन में गर्भ में जो पुत्र है उसका रूप देने, जो गर्भ में होता है उसको पुत्र का रूप देने के लिए जो संस्कार किया जाता है वो होता है। और तीसरा जो संस्कार होता है जन्म से पहले वो होता है सीमंतोन्नयन। जो गर्भवती स्त्री होती है उसको भूत प्रेतों से बचाने के लिए जो संस्कार किया जाता है वो संस्कार दोस्तों। आ गया समझ में? ये तीन है जो जन्म से पहले किए जाने वाले संस्कार है। क्वेश्चन नंबर सोलह, बेंकुटी के आगे मृत व्यक्ति के परिवार के सदस्यों द्वारा दंडवत प्रणाम करना क्या कहलाता है? पिंडदान, आदेटा, दंडोत या बदर? बता दीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आया है। किन किन साथियों का ये सही होता है देख लेते हैं अभी। क्या कहलाता है दोस्तों? यह कहलाता है आपका दंडोत। सही ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, गोना रस्म किससे संबंधित है? जन्म से, विवाह से, मृत्यु से या गृह प्रवेश से? गोना की बात हो रही है। गोना रस्म किसमें, किससे संबंधित है दोस्तों? जल्दी से बताइए, देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है। गोना रस्म की बात हो रही है यहाँ पे, और यह किससे संबंधित होती है गोना रस्म दोस्तों? यह होती है विवाह से संबंधित। ब ऑप्शन यहाँ पे क्या रहेगा आपका? सही रहेगा।
क्वेश्चन नंबर अठारह है, सोलह संस्कारों में से कितने संस्कार जन्म से पहले किए जाते हैं? मैंने बता दिया है, ये अठारह नंबर क्वेश्चन है, सोलह नंबर क्वेश्चन के अंदर डिटेल बताई थी। और सोलह ही हमारे संस्कार होते हैं, उनमें से तीन ऐसे संस्कार है जो जन्म से पूर्व किए जाते हैं, जन्म से पूर्व। तो कितने संस्कार है? तीन। कौन कौन से हैं? गर्भाधान, पुष्वन और सीमंतोन्नयन। नाम याद रखना है, अलग प्रकार का क्वेश्चन बन गया कि इसमें से, इनमें से कौन सा संस्कार है जो जन्म से पहले नहीं किया जाता। तीन तो देखिए ऑप्शन में दे दिया, गर्भाधान, पुष्वन, सीमंतोन्नयन और निष्क्रमण। तो कौन सा होगा? निष्क्रमण दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस जाति में बच्चे के जनेऊ डालने की पर, प्रथा है दोस्तों? शूद्र, क्षत्रिय, ब्राह्मण या वैश्य? किस जाति के अंदर बच्चे के जनेऊ डालने की प्रथा है? ब्राह्मण जाति के अंदर। क्वेश्चन नंबर बीस है, बडार का भोजन निम्न में से किस मौके पर रखा जाता है? बडार के भोजन की बात हो रही है, जो बडार का भोजन होता है वो किस मौके पर? विवाह, जन्म, मृत्यु या तीर्थ यात्रा? बता दीजिए दोस्तों। बडार का भोजन विवाह के अवसर पर दोस्तों, विवाह के अवसर पर आयोजित किया जाने वाला सामूहिक प्रतिभोज बडार। अगला क्वेश्चन है आपका, राजस्थानी संस्कृति में ओलंदी क्या है? इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि राजस्थानी जो संस्कृति है उसमें ओलंदी क्या होती है। यह अच्छा क्वेश्चन भी बन सकता है एग्जाम की दृष्टि से आपके। ओलंदी किसको कहते हैं बताइए एक बार। विवाह का एक प्रकार है, एक देसी खेल है, नववधु के साथ जाने वाली लड़की या स्त्री को, या राजस्थानी लोकगीत है ओलंदी दोस्तों। ओलंदी किसको कहते हैं मित्रों? ओलंदी कहा जाता है नववधु के साथ जाने वाली लड़की या स्त्री को क्या कहते हैं? ओलंदी कहते हैं दोस्तों। तो यहां पे सही ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, और यह क्वेश्चन है आपके मोसर का उल्टा, बता दीजिए मोसर का जोसर क्या है? मृत्यु भोज की प्रथा है, जीवित रहते मृत्यु भोज करना है, विवाह की रस्म है या पगड़ी की रस्म है दोस्तों। जोसर किसको कहा जाता है? जब व्यक्ति जीवित होता है और जीवित व्यक्ति के लिए किया जाने वाला भोजन, जीवित व्यक्ति के द्वारा जो मृत्यु भोज किया जाता है उसको जोसर कहते हैं। तो यहां पे आपका ब ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थानी संस्कृति में जानोटन क्या है? यह भी अच्छा क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। जानोटन वर पक्ष की ओर से दिया जाने वाला भोजन, भूमि का माप है, एक प्रकार का लोकगीत है, एक कृषि कर है। जानोटन की बात हो रही है कि जानोटन है ये क्या होता है दोस्तों। देखते हैं किन किन साथियों का जानोटन है ये सही होता है। कमेंट कर दे एक बार सभी मित्र जल्दी से, जानोटन किसको कहते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है और सभी को पता भी है, मेरे को पता है इसके बारे में। अगर आपने पढ़ रखी है, तैयारी कर रखी है, हमारी क्लास अटेंड की है तो आपको नोट्सों में ये चीज मैंने बताई भी थी। जानोटन किसको कहते हैं दोस्तों?
वर पक्ष के द्वारा, वधु पक्ष की बात नहीं हो रही है, वर पक्ष के द्वारा जो भोज दिया जाता है, प्रतिभोज का आयोजन किया जाता है शादी विवाह के अवसर पर, उसको जानोटन कहते हैं। ए ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, बडार क्या है? ये हमने देख लिया है। मृत्युभोज, सिर का आभूषण, विशेष राज, राज, राजस्थानी व्यंजन या विवाह के अवसर पर प्रतिभोज। अब देखिए बडार, बडार है जो है वधु पक्ष की ओर से जो भोज दिया जाता है, वधु पक्ष की ओर पर जो आयोजित सामूहिक प्रतिभोज होता है, जिसमें वर व वधु पक्ष के दोनों ओर के लोग है भोज ग्रहण करते हैं, वो तो विवाह के अवसर पर प्रतिभोज बडार कहलाता है। अगला क्वेश्चन, आखा से क्या से या आखा क्या होता है मित्रों? मकान की छत, छोटी बैलगाड़ी, कुआं खोदने का प्रमुख यंत्र या मांगलिक अवसरों पर काम में आने वाले अन्न के दाने। बात आखा की हो रही है कि आखा क्या होते हैं। आखा होते हैं जो मांगलिक अवसर पर काम में आने वाले अन्न के दाने होते हैं वो दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 26, विवाह के अवसर पर महिलाएं कुम्हार के घर जाकर किसका पूजन करती है? सबको पता है, कुम्हार के घर जाकर महिलाएं विवाह के समय किसका पूजन करती है दोस्तों बताइए। मूंदना, बरी पड़ला, चाक पूजन या कोई नहीं? किसको कहते हैं? चाक पूजन। क्या कहते हैं? चाक पूजन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, वयोवृद्धों के देवावसान पर शमशान ले जाते समय रास्ते में अर्थी पर पैसे फेंके जाते हैं, तो बताइए उससे क्या कहते हैं? जो पैसे फेंके जाते हैं ना, उनको क्या कहते हैं? दंडोत, पिंडदान, लांपा या बखेर? बता दीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन आया आपके लिए। क्या कहते हैं? जो पैसे फेंके जाते हैं उनको बखेर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बखेर। अगला क्वेश्चन, गर्भ में संतान को पुत्र रूप देने के लिए कौन सा संस्कार संपन्न किया जाता है? गर्भाधान, सीमंतोन्नयन, जातक्रम या पुष्वन? बताइए जल्दी से। अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। 16 संस्कार नाम पता है क्या आपको? तो एक बार देख लीजिए। पहला है गर्भाधान। पहला कौन सा है? गर्भाधान दोस्तों, पहला गर्भाधान। दूसरा है पुष्वन, यही होता है आपका, और यहां पे द ऑप्शन सही रहेगा। तीसरा है वो है सीमंतोन्नयन, सीमंतो उन्नयन दोस्तों, सीमंत उन्नयन। चौथा होता है जो संस्कार, वो होता है जातक्रम। जातक्रम क्या होता है मित्रों? जातक्रम क्या होता है? बच्चे के नाम पर किया जाने वाला संस्कार जातक्रम कहलाता है। तो देखिए 16 संस्कार हम देख रहे हैं एक बार। गर्भाधान, गर्भाधान है गर्भ के समय आवश्यक जो धार्मिक संस्कार होता है वो। पुष्वन की अगर हम बात करें तो पुत्र का रूप देने के लिए किया जाता है। सीमंतोन्नयन है भूत प्रेतों से बचाने के लिए किया जाता है। जातक्रम होता है यह बच्चे के नाम पर किया जाने वाला संस्कार है। आगे चलिए, पांचवां संस्कार, और पांचवां संस्कार आता है नामकरण। नामकरण बच्चे के नाम रखने संबंधी संस्कार होता है ये। छठवां जो संस्कार होता है यह होता है निष्क्रमण। क्या होता है? निष्क्रमण दोस्तों। अब देखिए निष्क्रमण, निष्क्रमण बच्चे को पहली बार घर के बाहर का दर्शन, सूर्य चंद्रमा के दर्शन कराना निष्क्रमण कहलाता है। सातवां के अगर हम बात करें तो यह होता है आपका अन्नप्राशन। अन्नप्राशन, अन्नप्राशन पहली बार मां का जो दूध दिया जाता है बच्चे को, उसके अलावा अन्न देना अन्नप्राशन का संस्कार। आठवां होता है चूड़ाकर्म। क्या होता है? चूड़ाकर्म, जिसको हम जड़ूला कहते हैं। क्या कहते हैं? जड़ूला के नाम से जानते हैं दोस्तों। ये देवी देवताओं के मंदिर में जाकर जो बच्चे में पहली बार मुंडन करवाया जाता है वहां पर, उसको कहते हैं चूड़ाकर्म या जड़ूला दोस्तों। नौवां जो संस्कार होता है दोस्तों वो होता है आपका कर्णवेद। क्या होता है? कर्णवेद होता है दोस्तों। कर्ण, कर्ण यानी कान, तो बालक के कानों को छेदना ही कर्णवेद संस्कार है। दसवां संस्कार अगर हम बात करें तो यह होता है विद्यारंभ। विद्यारंभ दोस्तों, बालक को घर में गुरु के द्वारा जो अक्षर ज्ञान, घर के अंदर गुरु के द्वारा जो अक्षर ज्ञान करवाए जाते हैं उसको विद्यारंभ कहते हैं। ग्यारहवां संस्कार होता है उपनयन संस्कार। कौन सा होता है? उपनयन संस्कार दोस्तों। बच्चे को शिक्षा के लिए गुरु के शरण में यानी ब्रह्मचारी आश्रम की शुरुआत उपनयन संस्कार के द्वारा होती है। बारहवें संस्कार के आदम बात करते हैं तो यह होता है वेदारंभ। कौन सा होता है? वेदारंभ संस्कार दोस्तों। वेदारंभ जो संस्कार है ये वेदों को पढ़ने, उनको समझने का जो अध्ययन के लिए किया जाता है वही वेदारंभ संस्कार होता है। तेरहवें संस्कार की ओर चलते हैं तो तेरहवां जो हमारा संस्कार आता है वो आता है केशांत। कौन सा है? केशांत। एक अन्य नाम से भी जिसको जाना जाता है गोदान। किस नाम से? गोदान के नाम से इसको जाना जाता है दोस्तों। यानी कि ब्रह्मचारी आश्रम से बाल कटवाने का संस्कार। ब्रह्मचारी आश्रम में रहता है तो वहां पर बाल कटवाने का जो संस्कार होता है वो केशांत या गोदान होता है। चौदहवां जो संस्कार आता है हमारा वो आता है समान समावर्तन। कौन सा है? समावर्तन। इसका अन्य नाम क्या है दोस्तों? दीक्षांत संस्कार। क्या होता है? दीक्षांत संस्कार। दीक्षांत संस्कार के नाम से, यानी कि जब शिक्षा पूर्ण हो जाती है तो शिष्य के द्वारा गुरु को गुरु दीक्षिणा दी जाती है, तो उस समय जो संस्कार किया जाता है, गुरु से आशीर्वाद लिया जाता है, उसको समावर्तन या दीक्षांत कहते हैं। पंद्रहवां जो संस्कार होता है वो होता है विवाह। विवाह से संबंधित। विवाह के बारे में क्या जानकारी देनी आप समझ ही गएंगे दोस्तों, यानी गृहस्थ आश्रम में प्रवेश तथा विवाह करना ही विवाह संस्कार है। और सोलहवां जो संस्कार होता है वो होता है अंत्येष्टि। कौन सा होता है? अंत्येष्टि संस्कार दोस्तों। अंत्येष्टि यानी मृत्यु पर किया जाने वाला दाह संस्कार। ये सोलह संस्कार होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, विवाह के अवसर पर वर के सामने थाल के रुपये, थाल में रुपये रखकर उसको मुट्ठी में कलदार रुपये लेने को कहा जाता है। इस संस्कार को किस नाम से जाना जाता है? मोड़ बांधना, बडार, जानोटन या मूठ भराई? बता दीजिए। मुट्ठी में तो मोट भराई कहलाता है यह संस्कार। क्वेश्चन नंबर तीस, राजस्थान की संस्कृति में मूंग धना क्या है दोस्तों?
माता जी की मेहंदी चढ़ाकर मेहमानों में बांटना, वधु को घी खिलाना, भोजन पकाने के लिए लकड़ियां जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती है, या ला की चूड़ियां। मूंग दना की बात हो रही है, और यह होती है भोजन पकाने के लिए लकड़ियां जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इकतीस, प्रसूता स्त्री जो सोंठ अजवाइन व घी के मिश्रण के लड्डू बनाकर खिलाने की परंपरा को कहा जाता है, जामना, सुआ, आख्या या सुहावड़। क्या कहा जाता है? सुहावड़ कहा जाता है, सुहावड़ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, बच्चे के जन्म उत्सव पर एक मांगलिक चिन्ह भेंट किया जाता है, उसे कहा जाता है। बच्चे के जन्मोत्सव पर जो मांगलिक चिन्ह भेंट किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? आख्या, साट्या, तिलक या इनमें से कोई नहीं। क्या कहा जाता है? मांगलिक चिन्ह को साठ्या कहा जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर हम चलते हैं। विवाह के अवसर पर मेहमानों के भोजन करते समय गाए जाने वाले गाली गीत क्या कहलाते हैं? जब मेहमान विवाह के अवसर पर मेहमान भोजन करते हैं उस समय एक गाली गीत गाए जाते हैं, उनको क्या कहते हैं? पावना, परणेत, सीटना या बना बनी। बता दीजिए कौन से गीत होते हैं ये? गाली गीतों को क्या कहते हैं? लोकगीतों से रिलेटेड भी ये क्वेश्चन है हमारे। क्या कहते हैं दोस्तों? देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है। क्या कहते हैं? सीटना गीत कहते हैं इनको। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, विवाह के अवसर पर वर व वधु की माता पीर वालों को निमंत्रण देने जाती है, कहलाता है। वर हो या वधु हो, दोनों की माताएं अपने पीर पक्ष को निमंत्रण देने के लिए जाती है, उसको बरी पड़ला कहते हैं, बत्तीसी नूतना कहते हैं, चाक पूजना कहते हैं या मुंदना पूजना कहते हैं, उसको कहते हैं बत्तीसी नूतना दोस्तों। अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर, मृत्यु के बाद परिवार के सदस्यों व संबंधियों द्वारा बाल देना क्या कहलाता है? लापा, कपाल छेदन क्रिया, बदर या सातरवाड़ा। क्या कहते हैं इसको? मर्द किसी परिवार के सदस्य की मृत्यु के बाद जो परिवार के सगे संबंधी सदस्य होते हैं वो बाल देते हैं, इसको कहा जाता है बदर। क्या कहा जाता है? बदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित में से कौन सा रीति रिवाज विवाह से संबंधित नहीं है? बडार, कन्यावल, सांतरवाड़ा या तोरण मारना। बताइए मित्रों कौन सा है जो विवाह से संबंधित नहीं है? बडार, कन्यावल, सांतरवाड़ा और तोरण मारना। सांतरवाड़ा नहीं है दोस्तों, यह सही ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। मृतक की अंत्येष्टि को ज्येष्ठ पुत्र द्वारा मुखाग्नि देना क्या कहलाता है? बदर, लांपा, सांतरवाड़ा या बकेर? लांपा कहलाता है। क्या कहलाता है? लांपा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, बारात जाने के बाद वर पक्ष के घर पर विवाह का सवांग या खेल क्या कहलाता है? रंगबरी, आख्या, टूटिया या सांबेला।
ये कहलाता है टूंटिया दोस्तों। क्या कहलाता है? टूंटिया कहलाता है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, कौन सा संस्कार मनुष्य जीवन का अंतिम संस्कार माना जाता है? अभी मैंने सोलह संस्कार बताए हैं आपको। अंत्येष्ट, पिंडदान, मोसर या समावर्तन, बता दीजिए कौन सा है मृत्यु पर किया जाने वाला संस्कार? अंत्येष्ट दोस्तों। कौन सा है? अंत्येष्ट है। क्वेश्चन नंबर चालीस, जन्म के समय एक आयोजन जिसमें पूजा के लिए गांव के कुएं पर एक शोभा यात्रा ले, ले, ले जाई जाती है, उसको दसोटन कहते हैं, जलवा पूजन कहते हैं, नामकरण कहते हैं या चू, चूड़ाकर्म कहते हैं। बता दीजिए। उसको कहते हैं जलवा पूजन, नावण दोस्तों। अगला क्वेश्चन, बेटी का पहला प्रसव होने पर उसके पीर वालों द्वारा जवाई व उसके साथियों को भेंट देना क्या कहलाता है? कोथला, आख्या, दसोटन या रंगबरी? क्या कहलाता है? कोथला कहलाता है। क्या कहलाता है? कोथला दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका, मृत्यु पर घर से शमशान घाट ले जाते समय अर्थी की दिशा बदलने को कहा जाता है। पिंडदान, आदेटा, दिशावर या दंडोत? क्या कहा जाता है? यह भी अच्छा और सिंपल सा क्वेश्चन है, उसको आदेटा कहते हैं। क्या कहते हैं? आदेटा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, राजस्थान के किस क्षेत्र में सगाई को सगपण या टेवलिया कहा जाता है? सगाई है ना, सगाई, उसको सगपण या टेवलिया किस क्षेत्र के अंदर? शेखावाटी, वांगड़, हाड़ौती या मारवाड़? कहां पर कहते हैं? वांगड़ क्षेत्र में। कहां पर? वांगड़ क्षेत्र के अंदर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, विवाहित अवयस्क कन्या को वयस्क होने पर उसे ससुराल भेजना। विवाह हुआ है उस समय अवयस्क यानी बाल विवाह हो गया है, जब वो वयस्क हुई है उसको ससुराल भेजा जाता है, उसको क्या कहते हैं? सामेला, समडूणी, पहरावणी या मुकलावा? क्या कहते हैं? मुकलावा कहते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, विवाह से संबंधित रस्म है। रंगबरी, बड़ी पड़ला, कांकनडोरा, तीनों की तीनों है विवाह से संबंधित है ये। उपरोक्त सभी, द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, गोना या मुकलावा रस्म किससे संबंधित है? जन्म से, विवाह से, गृह प्रवेश से या मृत्यु से? गोना या मुकलावा यह है आपके विवाह से। अभी अभी हमने देखा था ना गोना या मुकलावा क्या होता है, अभी अभी देखा था दोस्तों, गोना या मुकलावा क्या होता है दोस्तों। विवाहित अवयस्क कन्या के वयस्क होने पर उसे ससुराल भेजना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, बारात के स्वागत की रस्म, बारात के जो स्वागत की रस्म होती है उसको राजस्थानी संस्कृति में कहा जाता है। जानोटन, नांगल, गोना या सांबेला या मधुपर्व, क्या कहा जाता है? सांबेला या मधुपर्व कहा जाता है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, विवाह के अवसर पर मेहमानों के आगमन पर गाए जाने वाले गीतों को, मेहमानों के आगमन पर कौन से गीत गाए जाते हैं दोस्तों? सीटना, पावना, परणेत, बनाबनी।
पावना गीत। कौन से गीत? पावना गीत दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उनपचास, जीवित रहते हुए व्यक्ति द्वारा मृत्यु भोज करवाने की प्रथा को कहा जाता है मोसर, नांगल, परणेत या जोसर। क्या कहा जाता है? जोसर कहा जाता है। जीवित व्यक्ति द्वारा अपना मृत्यु भोज करना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पचास है, वह रस्म जिसमें पिता वधू की जिम्मेदारी वर को सौंपता है। वह रस्म जिसमें अपने पिता है वो अपनी पुत्री यानी जो वधू है उसकी जिम्मेदारी वर को सौंप देता है। कन्यादान, कन्यावल, बरी पड़ला या रंगबरी, क्या कहलाती है? कन्यादान कहलाती है, कन्या का दान दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इक्यावन नंबर है, सामेला, तुमावा, मधुपर्वक, आगवानी किस समारोह से संबंधित है? विवाह, जन्मोत्सव, मृत्यु या गृह प्रवेश। किससे संबंधित है? विवाह से संबंधित है दोस्तों ये। क्वेश्चन नंबर बावन, किसी लड़की के लिए लड़का रोकने की रस्म को कहा जाता है यानी सगाई। सिंपल सा क्वेश्चन, क्या कहते हैं? सगाई कहते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तिरपन, गर्भवती स्त्री को अमंगलकारी शक्तियों से बचाने के लिए किया गया संस्कार, तीसरा संस्कार सोलह संस्कारों में से, जातक्रम है, निष्क्रमण है, सीमंतोन्नयन है या उपनयन है? बता दीजिए कौन सा है? सीमंतोन्नयन, सीमंतनयन दोस्तों, सही ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन चौपन नंबर, किसी युद्ध में केसरिया तो हुआ लेकिन महिलाओं द्वारा जोहर नहीं हुआ, क्या कहते हैं? जैसा कि हमारे जैसलमेर दुर्ग में हुआ था लूणकरण के समय, बताइए दोस्तों क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं अर्धशाखा। क्या कहते हैं? अर्धशाखा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पचपन, टूटिया रस्म का संबंध है मृत्यु से, जन्म से, विवाह से या इनमें से कोई नहीं? टूटिया की बात हो रही है और टूटिया कब निकाली जाती है? विवाह के समय दोस्तों। जब बारात वधु पक्ष के घर चली जाती है तो स्त्रियों के द्वारा यह रस्म निकाली जाती है। अगला क्वेश्चन छप्पन नंबर, किसी व्यक्ति की मृत्यु त्योहार के अवसर पर हो जाती है, वह परिवार यह त्योहार फिर नहीं मानता, यह पड़ता क्या? ओखा नोका, ओखा ना, नोका, नाता, ओख या कलमा, क्या ये? यह है ओख दोस्तों। क्या कहते हैं इसको? ओख कहते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन आपके लिए, ओख कहा जाता है इसको। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, मृतक के बारहवें दिन अशौच निवारणार्थ पानी से भरे जाने वाले मटके क्या कहलाते? पानीवाड़ा, नारायण बलि, दोवणिया या फूल चुनना। दोवणिया क्या कहलाती है? दोवणिया कहलाती है दोस्तों। यह भी आपका सिंपल सा क्वेश्चन है।
अगली क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है आपका अट्ठावन नंबर, जन्म के बाद बच्चे को छह माह बाद पहली बार अन्न का आहार देने की परंपरा को कहा जाता है। यहां पर नाम से पता चल जाएगा ये क्वेश्चन आपको। निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाक्रम या पुष्पन। तो देखिए अन्न देने की परंपरा अन्नप्राशन, वह ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, वरपक्ष द्वारा विवाह के अवसर पर वधू के लिए श्रृंगारिक सामान, आभूषण व वस्त्र लाना क्या कहलाता है? बरी पड़ला, मूंदना, इकताई या परिणेत। बरी पड़ला क्या कहलाता है? बरी पड़ला दोस्तों। क्वेश्चन नंबर साठ, वह संस्कार जो बालक को विद्या प्रारंभ हेतु गुरु के पास ले जाने के समय दिया जाता है, कौन सा संस्कार? जातक्रम है, समावर्तन है, यज्ञोपवीत है या पाणीग्रहण है? बता दीजिए कौन सा है? यज्ञोपवीत संस्कार, उपनयन संस्कार। क्वेश्चन नंबर इकसठ, विवाह के अवसर पर लड़का व लड़की के लिए गाए जाने वाले गीतों को कहा जाता है पावना, सीटना, परिणेत या बना बनी गीत। क्या कहा जाता है बता दीजिए दोस्त। बना बनी गीत कहा जाता है, the option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बासठ है, विवाह के अवसर पर दर्जी द्वारा कपड़ों का नाप लेना क्या कहलाता है? बताइए। दर्जी के द्वारा जो कपड़ों का नाप ले, लिया जाता है, छात, सीटना, इकताई या गणपति पूजन, क्या कहलाता है? इकताई कहलाता है ये। क्वेश्चन नंबर तिरसठ आ रहा है, नामकरण संस्कार का संबंध है जन्म से, मृत्यु से, विवाह से या नांगल से? जन्म से दोस्तों, किससे? जन्म से संबंध है इसका। क्वेश्चन नंबर चौसठ, भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या है? विवाह है, तलाक है, त्योहार है या वस्त्र है दोस्तों? वीलों के अंदर छेड़ा फाड़ना, अच्छा क्वेश्चन है ये भी आपके लिए आया हुआ है ये क्वेश्चन। छेड़ा फाड़ना क्या होता है? छेड़ा फाड़ना बताइए जल्दी से दोस्तों, देखते हैं किन किन साथियों का ये सही होता है। छेड़ा फाड़ना किसको कहते हैं दोस्तों? भीलों की बात हो रही है, तलाक को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? तलाक को। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस पैंसठ है आपका, किस संस्कार के बाद ब्रह्मचार्य आश्रम की शुरुआत होती है? जातक्रम, करणभेद, चूड़ाक्रम या उपनयन। कौन सा संस्कार है जिसके बाद अब ब्रह्मचार्य आश्रम की शुरुआत हो जाती है दोस्तों? बता दीजिए किन किन साथियों का सही होता है। उपनयन संस्कार है ये आपका। क्वेश्चन नंबर चौसठ, निम्न में से कौन सा संस्कार बच्चे के जन्म से पूर्व नहीं किया जाता है? गर्भाधान आ गया ना, मैंने क्वेश्चन बताया था ये आपको। गर्भाधान, सीमंतोन्नयन, जातक्रम या पुष्पन, बता दीजिए कौन सा संस्कार। बताइए मित्रों, कौन सा संस्कार है जो बच्चे के जन्म से पूर्व नहीं किया जाता है? गर्भाधान किया जाता है, पुष्पन किया जाता है, सीमंतोन्नयन किया जाता है, जातक्रम नहीं होता है। सह ऑप्शन सही रहेगा। बच्चे के नाम पर किया जाना है, यानी जातक्रम, जब जात लगाई जाती है उस समय। अगला क्वेश्चन, मृत्यु के तीसरे दिन मृतक की हड्डियों को इकट्ठा करना क्या कहलाता है? पानीवाड़ा, नारायण बलि, उठावना या फूल चुनना?
क्या कहलाता है? फूल चुनना कहलाता है ये। क्वेश्चन नंबर अड़सठ आ रहा है, शिक्षा समाप्ति यानी दीक्षांत पर किया जाने वाला संस्कार, केशांत, समावर्तन, उपनयन या वेदारंभ, कौन सा संस्कार है बता दीजिए। यह भी सिंपल सा है, दीक्षांत के समय कौन सा? समावर्तन संस्कार या दीक्षांत संस्कार। क्वेश्चन नंबर आ रहा है आपका 69, आदिवासियों में वर पक्ष द्वारा वधू के पिता को वधु धन देने के लिए देने की प्रथा कहलाती है। आदिवासियों के अंदर वर पक्ष द्वारा वधू के पिता को वधु धन देने के लिए दापा, नाता, मधुपर्व या सामेला? दापा कहलाती है। क्या कहलाती है ये रस्म? दापा दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन है ये आपके लिए। और क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, हिंदुओं की सामाजिक एवं सांस्कृतिक संस्कृति में कितने संस्कार संपन्न करवाए जाते हैं? जो मैंने आपको बता दिए हैं, सोलह संस्कार संपन्न करवाए जाते हैं दोस्तों। वह ऑप्शन सही रहेगा। अब कोई भी क्वेश्चन में डाउट है तो मित्रों आप कमेंट कर देना जल्दी से सभी साथी, लेकिन उससे पहले आपका काम रहेगा वीडियो को लाइक शेयर करने का, तो वो करें, और जो नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।